तो गूगल वालों ने भाई न्यूज़ की भंडार लगा रखी है और अगेन इनका इमुलेटर लास्ट टाइम हमने यार एक हफ़्ते पहले बातचीत करी थी, आपको काफ़ी पसंद आया। अब मैंने सोचा भाई इस इमुलेटर में क्यों ना गेम्स चला के आपको दिखाई जाए और इवन ए डॉट एपी के भी ऑप्शन है नहीं बट कैसे आप कर सकते हो। देखो, अगर आप ब्लू स्टैक ये सब अभी तक यूज़ कर रहे हो ना टाइम चला गया दोस्तों, आप गूगल का कब्जा हो चुका है। आप एंड्रॉइड की अगर ऐप या फिर गेम्स चलाना चाहते हो ना तो गूगल वालों ने अपना पूरा इमुलेटर निकाल दिया। हाँ मैं गूगल प्ले गेम्स की बात नहीं कर रहा हूँ, उसको तो सब जानते ही है, या इमुलेटर की बात हो रही है, हम लास्ट टाइम बात भी करी थी। तो इसको थोड़ा आपको सेटअप और डॉट एपीके और गेम सब कुछ आज यार ए टू जेड चला के दिखाते हैं, मज़ा आ जाएगा। Let's go चलिए दोस्तों, अब यहाँ पे मैं आ गया हूँ डेस्कटॉप पे। अब देखो लास्ट टाइम तो मैंने आपको पूरा इंस्टॉलेशन दिखा दिया था, पर जिन भाइयों को नहीं पता है इन शॉर्ट बताऊँ तो ये देख सकते हो, ये अपना सबसे पहले आ गया गूगल प्ले गेम्स ये तो आप लोग जानते ही हो टाइम हो चुका है इसको रिलीज़ हुए आई बटन पे देख सकते हो। अगेन ये दोनों चीज़ें आपकी टेन और इलेवन दोनों पे अवेलेबल है, और ये तो इनका अपना ये एक तरीके का ऐप स्टोर ही है। मेरे पास ये होगा भी, अगर मैं आपको दिखा पाऊँ तो ये देखो गूगल प्ले गेम्स बीटा लिखता हूँ और ये मैंने इंस्टॉल कर रखा है। And this is how it's actually look like इसमें आपको बेसिकली गेम्स मिलती है, आपको डॉट एपी के नहीं मिलता है, और ये एक है इसका लिमिटेशन बाकी गेम्स में भी अभी बहुत सारे टाइटल्स बचे हैं। ये कुछ है, आपको मेजर मेजर सीओसी दिख जाएगा इवन इसके अंदर फ्री फायर भी अवेलेबल है, ये देख सकते हो फ्री फायर भी आपको मिल जाता है। तो कुछ चीज़ें तो है बट यार इमुलेटर का अलग मजा है, ये भी आप लोग समझते हो। तो इसके ऊपर अगर बात करी जाए तो यहाँ देख सकते हो गूगल वालों ने अपना एक इमुलेटर भी निकाला है। अगेन ध्यान से देखो तो ये डेवलपर्स के लिए हमने लास्ट टाइम जैसा बात करी थी बट आप चाहो तो यार एज अ यूजर भी कर सकते हो। यहाँ से आप सिंपली डाउनलोड कर लेना और सेटअप वेटअप आसान प्रोसेस है, कुछ नहीं होता है। और यहाँ मैं अगर दिखाऊं आपको तो मेरे पास राइट now ये देख सकते हो डेवलपर इमुलेटर, ये इमुलेटर है सर, इसको ओपन करता हूँ। और ये दोस्तों देख सकते हो ये अपना चल गया ब्लैक स्क्रीन के साथ, इसको अलाउ कर देना। और राइट now अगर आप देखोगे स्टॉक इंटरफेस जैसा लास्ट टाइम मैंने आपको दिखाया था, मैंने फ्री फायर इसमें डाल दिया। अब एक दो चीजें मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। कंट्रोल बी के थ्रू आप इसमें बैक जा सकते हो, एच के थ्रू होम पेज पे आ सकते हो, ये चीज स्टार्टिंग में ही आती है लिखी हुई, तो आप नोटिस कर सकते हो। इसके अलावा देखो इसमें आपको प्ले स्टोर का सपोर्ट मिलता है और मोस्टली इसको भी यार अभी गेम्स टेस्टिंग के लिए ही ज्यादातर देखा जा रहा है। तो अगर आप देखो, अगर इसके प्ले स्टोर पर भी मैं जाता हूँ तो आपको फर्स्ट टाइम आईडी वाईडी लगानी पड़ेगी। और यहाँ देख सकते हो ऐप्स आते ही नहीं है, नो रिजल्ट आ रहा है, बट हाँ गेम्स आपको देखने को दिख जाएगी और इसमें आप गेम्स खेल सकते हो। बट देखो अगर आपको गेम्स खेलना ही है ना तो मैं आपको प्रेफर करूंगा आप गूगल प्ले गेम्स जो बीटा वर्जन है ना ये वाला, इस पे खेलना, क्योंकि या इस पे भी खेल सकते हो, ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। ऐप्स की बात करते हैं, ऐप्स कैसे डाल सकते हैं, क्योंकि अगेन ये इमुलेटर है तो भाई ऐप वैप का भी तो फंक्शनैलिटी होगी, तो बिल्कुल कर सकते हो, बट उसके लिए आपको साइड लोड यूज करना पड़ेगा। अब इसके लिए आप माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे पहुंच जाओ, सबसे आसान है डब्ल्यू एस ए लिख दो। वैसे तो डब्ल्यू एस ए अब बंद हो गया है, आप लोग जानते ही हो, बट फिर भी हमें साइड लोड ऐप मिल जाते हैं तो हो जाता है। अब इसमें आपको कोई सा भी यूज कर सकते हो, सारे फंक्शनिंग है, बट सब में आपको एक ही प्रोसेस करना पड़ेगा। मोस्ट पॉपुलर जो इसके लिए है अभी के टाइम पे जो चल रहा है वो ये वाला है, ए ओ डब्ल्यू टूल। ये मतलब ठीक है, इसका काम आसान है काफी। इसका फ्री ट्रायल पे क्लिक करना और काम हो जाएगा। वैसे ये फ्री है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको कुछ दिक्कत नहीं आने वाली। तो 12 एमबी के आसपास का सॉफ्टवेयर था, इसको अब ओपन कर देते हैं। फर्स्ट टाइम ओपन करोगे इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करो, ऐप आपके इंस्टॉल हो जाएंगे इसके ऊपर। बट उससे पहले एक सेटिंग कर लेना, लाइक डिवाइसेस में आ, हमारा डिवाइस यहाँ पे आना तो अभी नहीं आएगा मुझे लगता है, पहले हमें सेटिंग्स में जाना पड़ेगा और यहाँ कुछ चीजें आप चेक कर लेना। अगर आपको कुछ चाहिए तो यहाँ पे आपको सेटिंग हेल्प में है, यहाँ पे हेल्प में अगर आप जाते हो तो ये देख सकते हो, ये आपको दिख रहा है। फर्स्ट वे क्या है, रन सीएमडी के अंदर आपको ये चला देना है। तो सिंपल इस कमांड को मैं यहाँ पे कर लेता हूँ कॉपी, और यहाँ पे अगर हम लोग सीएमडी ओपन करते हैं और यहाँ पे एज एडमिनिस्ट्रेटर, ये चीज इंपॉर्टेंट है, सेम आपको विंडोज 10 पे भी ऐसे ही करना है, इसको येस कर देता हूँ और यहाँ पे आपको इस कमांड को एंटर करना है और यहाँ ओके आ जाएगा, डन, काम हो गया, इतना आसान था, बस इतना सा काम था, देख रहे हो कमांड डालना था। अब हम इंस्टॉल कर सकते हैं इसके ऊपर, बट उसमें आप डिवाइसेस आएंगे। हाँ, यहाँ पे डिवाइसेस में आपको यार ये वाला सेलेक्ट कर लेना, अपने ऊपर वाला देख सकते हो गूगल का पूरा एंड्रॉइड 14 के साथ आता है अपना ये। अगर मैं आपको सेटिंग्स में जाके अबाउट डिवाइस दिखाऊं तो यहाँ पे देख रहे हो ये काम है, और डब्ल्यू बी से कंट्रोल बी से आप बैक जा सकते हो। अब मैं ऐप डालना चाहता हूँ तो सिंपल भाई वहां पे हमने डिवाइस सेलेक्ट कर लिया। अब आपको इंस्टॉल पे जाना है और यहाँ पे आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। अब एग्जाम्पल के लिए मेरे पास वैसे तो ऐप काफी सारे, व्हाट्सएप को डालते हैं तो ये ड्रैग एंड ड्रॉप करा, ये इसका प्रोसेस हो रहा है, सिंपल इतना आसान है दोस्तों। और यहाँ लगेगा और हो गया। अब यहाँ पे अगर आप चेक करोगे व्हाट्सएप आ चुका है सर, ये देख रहे हो, ये है थोड़ा काम आसान। तो हाँ, ये इस तरीके से आप डॉट एपीके डाल सकते हो। गेम्स की बात रही तो मैंने जैसा प्रेफरेंस करा इस पे आप गेम्स नहीं खेलो तो अच्छा है, बट तब भी मैं चला के आपको दिखा देता हूँ क्या होगा। देख सकते हो दोस्तों मैंने इमुलेटर के ऊपर गेम चलाई है। अब देख सकते हो यहाँ वैसे तो कंट्रोलिंग आ रही है लिखी हुई और गेम का कंट्रोल चल भी रहा है, ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, बट देख रहे हो इसमें जॉयस्टिक गायब है, तो ये कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। आ, ये थोड़ी थोड़ी दिक्कत है। मतलब आप अगर हाई एंड ये सब गेम्स खेलोगे ना बीजीएमआई इसके ऊपर, शायद प्रॉब्लम आए की मैपिंग की। मेन गेम तो आपकी चली जाएगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं। की मैपिंग अगर आप सेट कर सकते हो एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर तो अलग बात है, वरना हाँ लाइक यहाँ देख रहे हो ना जॉयस्टिक ही गायब हो गई है, तो ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है। इसके लिए गेम्स खेलो तो यार अपना वो वाला थोड़ा बेस्ट है। यहाँ अगर कोई गेम आपको वहां नहीं मिलती है तो यहाँ आप इजिली यार स्लाइड रोड करके कर सकते हो, ऐप भी आपके हो जाएंगे, तो ये अच्छा है वैसे। अच्छा दोस्तों एक कमाल की चीज बताना भूल गया, ये साइड में आप देख रहे हो ना, यहाँ से आप जाके इमुलेटर को और कस्टमाइज कर सकते हो। लाइक यहाँ पे आपको ग्राफिक सेटिंग मिल जाती है और अपने आप ग्राफिक ड्राइवर चेंज कर सकते हो। ड्राइवर इन द सेंस आपने ग्राफिक कार्ड इनबिल्ट वाला यूज करना चाहो इन लैपटॉप या फिर एक्सटर्नल आपके पास है। इवन डेवलपर ऑप्शन में जाके आप एक्सपेक्ट रेशो चेंज कर सकते हो, टच वाला हो गया, ये सब चीजें भी कर सकते हो। तो ये सब चीजें भाई बहुत तगड़ी तगड़ी दे रखी है उन्होंने इमुलेटर में। भाई दोस्तों ये कंप्लीटली ओवरऑल सीन था। अब ठीक है यार इमुलेटर वाइज ठीक है, अगर गूगल वाले थोड़ा और अच्छा काम कर देना तो हमारा बिल्कुल ब्लू स्टैक और ये सब जितने भी अलग इमुलेटर है सबका काम तमाम हो जाएगा मेरे को लगता है, क्योंकि सारी चीजें तो इसके अंदर मिलती है, ग्राफिक ग्राफिक सब चेंज हो जाते हैं, गेम्स का और सपोर्ट आ जाए ना फुल फन, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। बाकी चलो होप सो आपको वीडियो पसंद आए, आप बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।